अस्सलाम कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक ठाक होंगे। आज का जो टॉपिक है वीडियो का तो वो जहेज़ के ऊपर ही है। इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी तो उसमें भी मैंने थोड़ा सा ज़िक्र किया था जहेज़ के ऊपर, लेकिन आज हम थोड़ा ज़्यादा करेंगे। एक वीडियो में तो पॉसिबल नहीं है इसके बारे में ज़्यादा बात करनी, लेकिन फिर भी हम जितना हो सके उसमें लेंगे। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी जहेज़ के ऊपर कि हम लोगों ने जहेज़ का क्या एक बहुत बड़ा मतलब मसला बना लिया है। मसला ही है और लड़के मतलब लड़कियों के दिमाग में भी यही है कि भाई जब तक मुझे गाड़ी नहीं मिलेगी मैं तो आगे बढ़ूँगी नहीं। लड़की अगर मामूली सूरत की है ना तो उसके जहन में तो ये बात बैठ ही जाती है कि मैं अगर जहेज़ अच्छा नहीं ले गई या कुछ तो ससुराल वाले ताने भी देंगे, मुझे इज़्ज़त भी नहीं मिलेगी। तो बस मेरा इस वीडियो में छोटा सा, फ़िलहाल मैं छोटा सा एक टॉपिक ये बोलना चाहती हूँ कि भाई इज़्ज़त जहेज़ क्या है? जहेज़ क्या है, ये क्यों चल रहा है, ये तो एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी और एक वीडियो में नहीं आएगा। लेकिन अगर हम अपने हदीस के हवाले से हम छोटी सी उस पर आते हैं कि हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को क्या दिया, अपनी बेटी फ़ातिमा को उन्होंने क्या दिया, तो उन्होंने क्या वो बहुत ज़्यादा नहीं दे सकते थे, अच्छा नहीं दे सकते थे, लेकिन और वो तो नबी थे, उन्हें किसी चीज़ की कमी नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी और उन्होंने अपनी बच्ची को क्या दिया। उन्होंने अपनी बच्ची को एक चादर दी, गर्म चादर, एक चमड़े का पिलो दिया जिसमें घास भरी हुई थी, और एक बोतल दी जो कि चमड़े की होती थी, पानी भरा हुआ वो दिया, दो मटके दिए और एक चक्की दी। तो ये थोड़ी सी उन्होंने ज़रूरत की चीज़ें, क्योंकि जहाँ वो अपनी बेटी की शादी कर रहे थे तो उनके पास ऐसा कुछ था नहीं, सिर्फ एक घोड़ा था और जो भी था उनका, जो जहाँ पर वो रहते थे वो था, तो उन्होंने अपनी बेटी को ये दे दिया, ठीक है। लेकिन कुछ लोग इस पे कहते हैं कि ये सुन्नत है, तो सुन्नत और फ़र्ज़ पे तो ना जाओ, लेकिन हाँ दुनिया को एक पॉइंट मिल गया कि भाई एक हम रिवाज बना लें कि हमें जहेज़ देना है, जहेज़। और वो ये इतना ज़्यादा चलता आ रहा है कि जो बेचारे गरीब हैं, चलो मालदार हैं, वो अपनी बेटी को कुछ भी दें, वो उनकी मर्ज़ी है, लेकिन इसको भी वो रिवाज ना बनाएं कि भाई ये हमें करना ही करना है, हमें जहेज़ देना ही देना है। जहेज़ के नाम पे आज तो ये हालत हो रही है कि इंसान ये है कि बेटियां होती हैं और बचपन से ही जोड़ना शुरू कर देते हैं, तो गरीब आदमी तो यही करता है बेचारा, वो क्या करेगा, उसके पास इतना पैसा तो है नहीं कि वो हैंड टू हैंड सारी चीज़ें लें और जहेज़ में उसे गोल्ड भी दे और लड़के को भी दे, ससुराल वालों को, मतलब सास को, ससुर को, नंद को, सबको दे, मतलब एक ये करना ही करना। बेटियां, बेटी तो दे, बेटी भाई जिसने अपनी बेटी दे दी सबसे बड़ा जहेज़ तो वही है, और आ, सबसे बड़ा जहेज़ वही है। और दूसरी बात, उन लड़कियों को भी मैं ये वाली बात कहना चाहती हूँ, भाई जहेज़ वो नहीं है जो तुम लेके जाओगी, जहेज़ तो तुम खुद हो, तुम खुद हो, एक अच्छी लड़की जहेज़ खुद है। अपनी तालीम पे ध्यान दो, एजुकेशन ऐसी रखो कि भाई तुम खुद अपने पैरों पे भी खड़ी हो जाओ, और नहीं होती हो तो एक ऐसी चीज़ लेके दूसरे घर जाओ जो तुम अपने बच्चों को और जो वहाँ के बड़े हैं उनको, अपने हस्बैंड को जो जो कि तुम्हारा लाइफ पार्टनर है उसे और जो भी तुम्हारे उसमें रिलेटेड है सब उनको तुम इज़्ज़त दोगी या प्यार दोगी या उनके साथ अच्छे से रहोगी तो वो सब इज़्ज़त है क्योंकि तुम अपने घर से वो चीज़ सीख के आई हो और वो चीज़ तुम उन लोगों को दोगी तो उन लोगों को भी रेस्पेक्ट करें। तो रेस्पेक्ट का मतलब ये नहीं है तुम जहेज़ ही लेके जाओगे जब भी वो लोग तुम्हें मानेंगे। तो हम लोगों ने, औरतों ने, लड़कियों ने और सबके दिमागों में बचपन से एक ये चीज़ हो जाती है कि भाई हाँ जहेज़ होगा तो हमारी इज़्ज़त होगी, लड़का भी। और ये बात है, लालची लोग जो हैं वो सिर्फ़ यही करते हैं कि अगर लड़की जहेज़ लेकर आ रही है तो भैया उसकी इज़्ज़त है कि हाँ ये यहाँ इतना आया है, उसको ये लाई है, वो लाई है। तो इस चीज़ों से उसको इज़्ज़त भी मिल रही ससुराल में। और जो जैसे कि सपोज़ करिए कि घर में दो से तीन बहुएँ हैं, एक अच्छा ला रही है, एक कम ला रही है तो जो कम ला रही है ना तो फिर जो ज़्यादा लाती है उसके दिमाग में भी ये है और जो बेचारी कम ला रही है तो वो थोड़ा सा उसके दिमाग में ये रहेगा कि भाई मेरी कोई इज़्ज़त नहीं है या मेरा हस्बैंड या ससुराल वाले और करते भी हैं, ये हो भी रहा है। तो मैं सिर्फ़ यही बताना चाहती हूँ कि भाई इन चीज़ों से निकलो निकलो, चाहे पैसे वाली लाओ या गरीब, बात वो नहीं है। वो लड़की खुद आ रही है, वो तो सबसे बड़ा जहेज़ तो वही है जो अपने साथ वो लाएगी, अपने साथ इल्म लाएगी, अपनी आदतें जो भी कुछ वो लाएगी, वो है उसका जहेज़, उसे एक्सेप्ट करो। ऐसा नहीं है कि आप ये सोच रहे हो कि भाई मेरे तो तीन बेटे हैं, मेरे चार बेटे हैं, पाँच बेटे हैं और बेटियाँ तो है नहीं और आएगा ही आएगा, तो ऐसा नहीं सोचो। अब मैं अपनी बताऊँ तो मेरे पास भी तीन बेटे हैं, जैसे कि अब मेरा तीसरा बेटा हुआ, मुझे बड़ी टेंशन थी कि बेटी नहीं हुई बेटा, और इस चक्कर में मुझे ये था कि एक बेटी हो जाती। तो कुछ लोग मुझे बड़े खुश मतलब अच्छा ही बोलते थे बोलते थे अरे भाई तुझे क्या टेंशन है और तेरे तो तीन बेटे हो गए, आएगा जाएगा थोड़ी। तो बात वो थोड़ी थी आने और जाने की कि मुझे जहेज़ मिलेगा, मेरे दिमाग में कभी नहीं था इस चीज़ का कि हाँ भाई मुझे तो खुद ये है कि भाई बच्चे इतना पढ़ें, लड़के इतना पढ़ें, अपने पैरों पे खड़े हों, अपनी ज़िम्मेदारियाँ शुरू से ही लेके चलें, चाहे वो पढ़ाई की है या अपने किसी काम की या अपनी किसी चीज़ की, दूसरों पे डिपेंड ना रहें, दूसरों पे ना डालें, अपनी चीज़ को अपने हिसाब से करें। और कल को जब तुम्हारी शादी हो तो अपनी बीवी बच्चों को तुम अपने हिसाब से करो, इतना करो इतना करो भाई जैसे तुम रह रहे हो अपनी बीवी को भी अच्छे से रखो। तो ये है, मैं तो यही चाहती हूँ कि भाई मेरे बच्चे इसी तरह के रहें कि खूब कमाएँ और अपनी बीवियों को भी खुश रखें, दो जहाँ की खुशियाँ दें, खुद भी खुश रहें, उन्हें भी खुश रखें। तो मेरी मेंटलिटी ये है, तो वही मैं दुनिया को बताना चाहती हूँ, भाई निकलो इस चीज़ से, इस चीज़ से निकलो कि हमारे बेटे हैं या हमें जहेज़ मिलेगा, हमें लड़कियाँ आएंगी तो वो लेके जाएँ आएंगी। तो इन बातों से बिल्कुल निकल जाओ, बिल्कुल निकल जाओ। बस मेरी ये बात मैं दुनिया को बोलना चाहती हूँ कि जहेज़ के नाम पे जो आजकल इतना ज़्यादा ड्रामा हो रहा है, ड्रामा ही बोलूँगी कि हर घर में छोटे बड़े मालदार गरीब, मतलब हर घर में यही ड्रामा है कि बस लड़की आए तो उसके रिश्ते, लड़के के लिए रिश्ते भी कि हाँ भाई वो उस फैमिली से, वो उस फैमिली से, छोटी घर की अगर लड़की है तो अगर वो अलग बात है कि हमने लव मैरिज कर ली या कुछ ऐसा हो गया तब तो चल जाएगा, लेकिन जहाँ पे माँ बाप, पेरेंट्स, घर वाले, भाई बहन जो भी अगर वो देखेंगे तो वो सब कुछ देखेंगे। लड़की भी बहुत हूर आ जाए, और पढ़ी लिखी भी हो, प्लस जहेज़ भी बहुत अच्छा मिल जाए तो भाई ऐसा नहीं होता है। अगर लड़की बदतमीज़ी करती है, कुछ करती है तो फिर ये होता है लड़की बदतमीज़ है, फिर ये है, वो है। तो भाई सोच के तो आप ही लाए हो ना। अच्छा सोचो अच्छा होगा। अच्छी लड़की लाओ, कायदे की लड़की लाओ, जो अपने साथ जहेज़ लाए तो अपनी इज़्ज़त लाए और अच्छे अच्छे संस्कार लाए और उस घर में फैलाए और जुल्म करना, सहना, ये चीज़ें उसके अंदर ना हो, पढ़ी लिखी हो, सबको जानती हो, झुकना भी जानती हो, आवाज़ उठाना भी जानती हो। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं यही बताना चाहती हूँ कि भाई अपने दिमाग को, सोच को थोड़ा ऊंचा रखो, छोटा मत बनो। ये सब छोटी सोच के मालिकों की बातें हैं कि हाँ भाई जहेज़ और ये, इसलिए अच्छा सोचो, वो है ना कहावत simple living and high thinking तो बस वही होना चाहिए। खैर, आज की टॉपिक में मैं यहीं पर स्टॉप करती हूँ, वरना बहुत लंबी बात हो जाएँगी। और हाँ एक बात और कहूँगी, मेरी आवाज़ थोड़ी सी डिफरेंट लग रही होगी। एक्चुअली मुझे बहुत कोल्ड कफ हुआ हुआ है, लेकिन मुझे वीडियो बनानी थी। तो खैर, आप इसको नज़रअंदाज करिएगा, लाइक करिएगा और पसंद आए तो और शेयर भी करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।